आज का मेरा सफ़र Hannover से बर्लिन की तरफ है और अगर जर्मन में बोलें तो Hannover से बर्लिन। सो बर्लिन जो है वो कैपिटल है। जो जर्मनी आता है उसकी ख्वाहिश होती है कि वो बर्लिन ज़रूर देखे। और ये इस वक्त शहर जाने के लिए हमें यहाँ से ये train लेनी पड़ेगी। गार्बसन की train पाँच मिनट में आ रही है, वो हमें मेन स्टेशन यानी हॉप्टबेनहॉफ पे उतारेगी। ये Hannover का, जिसे Hannover कहते हैं, उसका सेंट्रल स्टेशन है। सेंट्रल स्टेशन पे ये अर्नस्ट ऑगस्ट का स्टैचू है और इस तरफ आप ये सेंट्रल स्टेशन को देख सकते हैं। डीबी का साइन बना हुआ है और हैप्ट बेनहॉफ, हर सेंट्रल स्टेशन को हॉप्ट बेनहॉफ कहते हैं। ज़रा थोड़े से लोगों की शक्लें नहीं दिखाऊंगा, लेकिन ये अब मैं बैक साइड पे जा रहा हूँ तो पाथ काफ़ी छोटा है। ये देख लें, आपके पास सामान शामान ज़्यादा हो, पैसे तो बच जाएंगे, फिर जगह भी नहीं बचेगी। इस दरवाज़े से आगे चलते हैं, अगली तरफ क्या है। ये ये कोई अच्छा, ये बस लोग खड़े हुए हैं, मैं अब उनकी शक्लें नहीं दिखा सकता, प्राइवेसी बड़ी इंपॉर्टेंट है। बस ये इमरजेंसी डोर होते हैं जी लाल रंग के, यहाँ से कभी इसको मत खोलें इसे चुन चुन। और ये इतनी सी बस जगह है कि ये आप इसमें से गुज़र सकते हैं। और हम वापस चलते हैं। बस आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये रेल के train के train के डब्बे हैं और एक डब्बे में छः बंदे आ जाते हैं और इतनी छोटी सी तंग सी जगह है। और ये मेरा डब्बा है, इस डब्बे में मैं जा रहा हूँ।
जाते जाते मैं आपको अपना डब्बा दिखा दूं। ये तीन लोग इस तरफ बैठे थे और ये ऊपर शीशा सा एक लगा हुआ है, खिड़की और सामने ट्रे, और ये तीन लोग इस तरफ बैठे थे ज़्यादातर। और ये इतना सा बस, ये अब मैं क्लोज़ करके ये दिखा देता हूँ। जी flixtrain आप देख सकते हैं बाहर से कैसा सब्ज़ रंग का पेंट हुआ हुआ है और मुसाफिर उतरे हैं। हम पहुंच गए हैं बर्लिन हाप्ट बनहॉफ मेन स्टेशन और flixtrain जिसकी flixbus भी है, ये वही सर्विस है और ये इनका हेडक्वार्टर म्यूनिक में है। जी flixtrain एक और नज़ारा मैंने सोचा कि जाते जाते आपको दोबारा दिखा दूं। और अच्छी train है, सस्ती है, काफ़ी पैसे बच गए। ये देखें काफ़ी लंबे डब्बे इनके और शहरों के नाम भी ऊपर लिखे हुए हैं। और ये इसकी ये जैसे ये ये कुछ लिखा है, अब शाइन पे नज़र नहीं आ रहा। यहाँ से आप एंटर होते हैं और अच्छी train है, साफ़ सुथरी है। डीबी का मुकाबला तो नहीं है लेकिन चलो इसमें काफ़ी आपके पैसे बच जाते हैं। बीस यूरो तक का टिकट है, बस काफ़ी हो गया। flix की तारीफ़, लास्ट लुक। ये देखें शहरों के नाम, क्लोन और ये हैमबर्ग और बीच में भी कोई मुश्किल सा नाम है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये train आपको डीबी से कम पैसों में इधर पहुंचा देगी। यार क्या बात है। सो this is Berlin और ये इसका आप देखें मेन train स्टेशन, कुछ छः सात मंजिलें लग रही हैं और बड़े आराम से हम ऊपर जा रहे हैं। और ये मैं सिक्स और फाइव प्लेटफॉर्म वहाँ से ऊपर आया हूँ और ये तो बहुत ही खूबसूरत और बड़ा सारा स्टेशन है जी। इस तस्वीर में मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि कैसे तरक्की याफ्ता मुहज़्ज़ब कौमों के लोग वॉशरूम में जाने के लिए भी लाइन में खड़े होते हैं और वॉशरूम के बाहर ए ई डी का निशान भी आप देख सकते हैं। और ये तस्वीर में देखें कि कैसे एक लाइन बनी है जिसमें लोग वॉशरूम जाने का इंतज़ार कर रहे हैं। जब आप वहाँ पहुँचेंगे तो फिर फिफ्टी सेंट्स का सिक्का इस्तेमाल करके आप एक टिकट लेंगे और टिकट के ऊपर जो बार कोड लगा हुआ है उसको स्कैन करके आप वॉशरूम के अंदर जाएंगे। सेंट्स आपसे लेते तो हैं लेकिन ये बाथरूम में कैसे उन्होंने तरतीब से हर चीज़ साफ़ सुथरी रखी हुई है। और ये हमारा एंट्रेंस था, बस बाथरूम में इतनी चीज़ें काफ़ी हैं। और ये मेरा बैग, छतरी और ये है बर्लिन का मेन स्टेशन, बहुत बड़ा स्टेशन है। और जो इसका ये डोर आप देख रहे हैं, ये D B door, D B information. यहाँ बर्लिन में ये है उनका main central station, जहाँ की एंट्रेंस के साथ ही दाएं तरफ आप देख सकते हैं बर्लिन टूरिस्ट इंफॉर्मेशन। मैंने टूरिस्ट इंफॉर्मेशन से ये इतनी ढेर सारी चीज़ें ली हैं और टूरिस्ट इंफॉर्मेशन ने मुझे एक कार्ड दिया है कि आप ये अड़तालीस घंटे के लिए, अगर आप मिनिमम यहाँ पर आपको अड़तालीस आवर्स का कार्ड मिलेगा। मैं तो चौबीस घंटे के लिए हूँ तो इसलिए। और ये आप इस स्टेशन का साइज़ देख सकते हैं कि कितना एक बड़ा स्टेशन है, वेल मेंटेन्ड है, सफाई देख लें। और ये जर्मनी के सबसे बड़े train स्टेशंस में आता है और यहाँ से बहुत ज़्यादा ट्रेन्स आके रुकती हैं, गुज़रती हैं। बर्लिन शॉपिंग मॉल की डिटेल थोड़ा सा आगे जाके आपको ऊपर से भी दिखाते हैं कि ये है बर्लिन बर्लिन सेंट्रल स्टेशन का नज़ारा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः मंजिलें तो मुझे नज़र आ रही हैं। तो अब चलते हैं हम अपनी वॉकिंग टूर की तरफ। उसने जो गार्ड गाइड थी, गाइड ने ये रिकमेंड किया है कि आप पहले वॉकिंग टूर ले लें।